Hello guys, I am Nikki और आप देख रहे हैं अपना YouTube channel I Q students point. Guys, जैसा कि आपको पता है कि हमने अभी गांधी को अपना स्टार्ट कर रखा है। सो, गांधी में आप लोगों को ये भी पता है कि आपने अभी गांधी का परिचय और उनकी जो दक्षिण अफ्रीका की यात्रा थी उसी को पढ़ा है, ठीक है। सो, अब आज की वीडियो में मैं आपको उनके आंदोलन पढ़ाऊंगी और आंदोलन के साथ मतलब उसको पहले शॉर्ट फॉर्म में समझाऊंगी, देन आपको डीपली समझाऊंगी, क्योंकि आपके पेपर ऑफलाइन होंगे और ऑफलाइन पेपर का मतलब ये वाली बात है कि शॉर्ट notes भी आएंगे। तो शॉर्ट नोट में उनका कोई भी आंदोलन आएगा ही आएगा हंड्रेड एंड टेन परसेंट। तो बेटर है आप उन आंदोलनों को सही अच्छे तरीके से समझ लो। ओके स्टूडेंट, सो आपने इससे पीछे वाली गांधी की जो क्लास थी उसको भी अटेंड करना, हो भी सकता है कि दक्षिण अफ्रीका की यात्रा भी शॉर्ट नोट के तौर पर आ जाए। सो लेट्स स्टार्ट। सबसे पहले हमारा आता है भारतीय स्वतंत्रता संग्राम में गांधी जी की देन, ठीक है। इंडियन फ्रीडम स्ट्रगल में क्या कंट्रीब्यूशन रहा है गांधी जी का। सबसे पहला 1919 से पहले, ठीक है। चलो ये काम करने से पहले मैं आपको बताती हूँ कि जब फर्स्ट वर्ल्ड वॉर हुआ था ना, तो उसके बाद जो इंडियन पॉलिटिक्स का जो हिस्ट्री थी उसको गांधी युग के नाम से जाना गया। इस बात को दिमाग में रखो क्योंकि कभी-कभी ये आगे कॉम्पिटिटिव लेवल पे भी पूछ ली जाती है, ठीक है। जो फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के बाद जो इंडियन हिस्ट्री पॉलिटिक्स हिस्ट्री है हमारी, उसको गांधी युग के नाम से जाना गया। अब उसके बाद 1919 से जो भारत का राष्ट्रीय आंदोलन था ना, उनके ही अंडर में चला था। कांग्रेस की भागदौड़ भी उन्होंने ही संभाली थी, क्योंकि उस टाइम पे इतना सब कुछ मतलब वो नहीं था ना, नेहरू के पास इतने नेता थे ना कुछ था, तो गांधी जी कांग्रेस के पार्टिसिपेट मतलब एक तरीके से सदस्य थे, ठीक है। तो उन्होंने उसकी भागदौड़ भी संभाल ली संभाल ली थी और साथ में जो उन्होंने आंदोलन करने चाहे उसके साथ उन्होंने ये देखा कि भाई मतलब एक तरीके से जो ब्रिटिशर्स हैं वो क्यों हमारी चीज़ों पे रोक लगा रहे हैं, क्योंकि ये चीज़ सबको पता है कि गांधी जी ने बहुत सारे अनलिमिटेड आंदोलन करे हैं, ठीक है। तो गांधी जी के आंदोलनों को वजह बस यही रही है कि ब्रिटिशर्स, ठीक है। तो ब्रिटिशर्स का उन्होंने ये देखा कि हाँ जी आ, मतलब ये कैसे किस तरीके से रख रहे हैं, क्या कर रहे हैं, क्या नहीं कर रहे हैं। तो मोटे तौर पर गांधी जी का जो आंदोलन था ना, उन्होंने एक तरीके से रूप ले लिया था जन आंदोलनों में, ठीक है। अब ये सब जो आप आंदोलन अभी पढ़ोगे ये सारे जन आंदोलन ही है, इसमें गांधी जी का कोई अकेला पार्टिसिपेट नहीं था, ठीक है। इन सभी में लोगों ने बहुत बहुत हेल्प करी थी गांधी जी की। उसके बाद जाकर ही जो है हमारा एक तरीके से फ्रीडम हमें मिल पाई थी, ठीक है। तो उस पहले उससे पहले जो गांधी जी थे उन्होंने उनकी हर काम को हर तरीके को तीन तरीके की उसमें कैटेगरीज में बांट दिया गया। सबसे पहला आंदोलन हुआ, मूवमेंट्स हुए। दूसरा जो था हमारा चिंतात्मक स्तर था, एक टेंशन का कि मतलब हाँ कि वो टेंशन वाला स्तर, एक टेंशन वाला लेवल क्या था कि गांधी जी को किस किस चीज़ की फ़िक्र थी, क्या चीज़ वो ठीक करना चाहते थे, क्या इम्प्रूवमेंट्स होने चाहिए थे, क्या था क्या नहीं था, ठीक है। और तीसरी चीज़ रचनात्मक स्तर गांधी जी का योगदान की जो हमारा स्ट्रक्चर बन रहा था इंडिया का, हमारा डेवलप हो रहा था, या फिर पॉलिटिक्स मतलब एक वो थी, क्योंकि सबसे पहली पार्टी तो वो थी, गांधी जी कह रही हूँ, कांग्रेस ही थी। तो उस चीज़ में कि क्या स्ट्रक्चर होना चाहिए क्या नहीं होना चाहिए, गांधी जी ने उस चीज़ पे फोकस किया। अब आता है आपका सबसे पहला 1919 से पूर्व गांधी जी के कार्य, ठीक है, ये वाला है, हम ये पढ़ रहे हैं अभी। देखो 1913 में दक्षिण अफ्रीका की यात्रा से जब वो लौटे थे तो उन्होंने ना भारत के अधिकारों के लिए बहुत, मतलब जो हमारे भारतीय थे उनके राइट्स के लिए बहुत ज़्यादा कोशिशें की, संघर्ष किए, मेहनतें करी थी, ठीक है। सत्याग्रह का जन्म एक दक्षिण अफ्रीका में ही उनका हो गया था, क्योंकि दक्षिण अफ्रीका में ही उन्होंने देख लिया था कि किस तरीके से इंडियंस के साथ व्यवहार किया जा रहा है। तो उन्होंने भारत लौटकर 1919 में फिर चंपारण सत्याग्रह स्टार्ट किया था, और चंपारण के साथ ही एक साल बाद खेड़ा सत्याग्रह भी उन्होंने ही आगे बढ़ाया, और उस चीज़ पर फोकस करके कि हाँ जी इस चीज़ को ठीक करनी है, ये करना है, वो करना है, ये सब करा, ठीक है। उसके बाद है असहयोग आंदोलन में गांधी जी की भूमिका। जो हमारा वो है नॉन कोऑपरेट मूवमेंट, उसमें गांधी जी की भूमिका कि 1919 के बाद जब भारत सरकार ने रॉलेट एक्ट पास किया था ना, जिसका पर्पस नागरिक स्वतंत्रता का दमन करना था, ठीक है, तो उस चीज़ के खिलाफ उन्होंने एक अपना नेतृत्व रखा और एक तरीके से मूवमेंट चलाया, जो असहयोग आंदोलन नॉन कोऑपरेट मूवमेंट के नाम से आज जाना जाता है। जगह जगह हड़तालें, जुलूस निकाले गए, और जो हमारे वो थे सत्याग्रह को अहिंसा रखने पर गांधी जी ने बहुत ज़्यादा बल दिया था। और बल इतना ज़्यादा मतलब क्योंकि क्योंकि सब जानते हैं जो हमारे अहिंसावादी थे वो गांधी जी थे। आज के टाइम पे जो गांधीवादी विचारधारा चलती है वो भी अहिंसावादी ही माने जाते हैं, वो भी अहिंसा पर ही फोकस रखते हैं। तो ये जो था हमारा असहयोग आंदोलन, ये चला था, ठीक है। अब है हमारा आगे 1922 से 1930 तक गांधी जी के काम, ठीक है। 1922 सरकार ने गांधी जी पर मुकदमा चलाया था और छः साल के लिए उनको जेल भेज दिया था। ये चीज़ आपने पहले पढ़ रखी है। फिर 1924 की अवस्था में बहुत सारे कारण ऐसे रहे थे जिनको मतलब हिंदू मुस्लिम दंगे हो गए थे भारत के अंदर, बहुत सारी प्रॉब्लम्स आने लगी थी, जिसे देखकर गांधी जी बहुत ज़्यादा दुखी हुए, परेशान हुए कि क्या मैं मतलब एक दिन ऐसा चाहता था कि भारत को आज़ादी मिले और मतलब सब आपस में भाई भाई बनकर मिलजुल कर रहे हैं, तो ये आपस में दंगे क्यों हो रहे हैं, ठीक है। तो उनका मतलब ये था कि उनको 21 दिन का उपवास उन्होंने रखा था इस चीज़ पर। उन्होंने हिंदू मुस्लिम एकता के लिए, स्थिति सुधारने के लिए और बहुत सारी कोशिशें करी थी और तभी उन्होंने खादी का प्रचार प्रसार किया था, खादी का, ठीक है, कि वो खादी पहनो, ये कर, मतलब इंडियन जो उनका लुक है वो उस चीज़ का। नेक्स्ट है हमारा 1931 में, ओ सॉरी, से 1939 तक गांधी जी की भूमिका, ठीक है। 1931 की बात यहाँ हो रही है तो 1931 से पहले 1930 में 12 मार्च को महात्मा गांधी ने दांडी यात्रा निकाली थी, दांडी मार्च निकाली थी। ये चीज़ बहुत कॉमन है, हर बच्चा जानता है, ठीक है। तो उस चीज़ को मैंने आपको इसलिए बताया क्योंकि अब हम 1931 की बात करें तो 1931 से 39 तक गांधी जी ने जो मैंने आपको अभी तीन श्रेणियाँ बताई थी कैटेगरीज, उसमें थी थर्ड वाली रचनात्मक स्तर। तो उन्होंने रचनात्मक कार्यों की तरफ बहुत ज़्यादा ध्यान दिया था कि किस जगह का स्ट्रक्चर कैसा, क्यों और कब बनना चाहिए, क्योंकि वो देख रहे थे कि क्यों कैसे अब ब्रिटिशर्स इंडियंस को फूल बना रहे हैं, पागल बना रहे हैं, उनसे अपना काम निकलवा रहे हैं और उनकी इज्जत भी नहीं करते हैं, ठीक है। तो उन्होंने बहुत ज़्यादा कि नशाबंदी करी थी उस टाइम पर कि नशों को, क्योंकि अंग्रेज़ जो थे उनका तो खाने के साथ ही वाइन चलती है या फिर उनका मतलब ये सारी चीज़ें, तो वो चीज़ ना इंडिया में भी बहुत ज़्यादा प्रचलित हो रही थी, बहुत चल रही थी। तो उन्होंने नशाबंदी करी, हिंदू मुस्लिम एकता को बनाया एंड ऑल थिंग्स, ठीक है। अब आता है नेक्स्ट हमारा 1940 से 1942 तक महात्मा गांधी जी के कार्य, ठीक है। तो भाई अब यहाँ पर क्या बात आई है कि जो सेकेंड वर्ल्ड वॉर का टाइम आ गया, ठीक है, 1939 का टाइम ये, अब 1939 से 1942 तक की बात हो रही है, मतलब 1940 से। तो भारत के वॉइस रॉय जो लॉर्ड लिन लियंगा थे, उन्होंने भारत की भी मित्र राष्ट्रों की तरफ से युद्ध में सम्मिलित होने की घोषणा कर दी थी, ठीक है। क्योंकि ये आपको मैंने बता रखा है, जब आप मैंने आपको I R पढ़ाई थी इंटरनेशनल रिलेशन, तो उसमें बताया था कि भारत का क्या पार्टिसिपेट रहा था सेकेंड वर्ल्ड वॉर के अंदर। तो जो सात प्रांत थे उसमें कांग्रेस मंत्रिमंडल ने त्यागपत्र दे दिए थे कि भाई हम जो है इसमें पार्टिसिपेट नहीं करेंगे, क्योंकि इंडिया इतना ज़्यादा कमज़ोर था। क्या क्योंकि अब देखो ब्रिटिशर्स की लड़ाई थी, वो सैनिकों के तौर पे इंडियन आर्मी को भेजते थे, तो वहाँ जो कांग्रेस के सात वो थे प्रांत, सात जगहें थी जहाँ पे कांग्रेस सरकार थी, उन्होंने तो त्यागपत्र ही दे दिया था। और गांधी और वॉइसराय कई बार मिले थे, लेकिन समझौता नहीं हो पाया था कि इंडियंस पार्टिसिपेट नहीं करेंगे, ठीक है स्टूडेंट। एक चीज़ मैं आपको बता दूं कि मेरे घर के बाहर काम चल रहा है, हो सकता है आपको कुछ ठोकने की आवाज़ें आ रही हों, सो प्लीज़ मेरी वॉइस पर फोकस कीजिएगा, पीछे फोकस मत करना, ठीक है। अब आता है आपका मेन और लास्ट भारत छोड़ो आंदोलन। भारत छोड़ो आंदोलन, क्वाइट इंडिया मूवमेंट। सबसे पहली बात, क्वाइट इंडिया मूवमेंट स्पेशल ऐसा है कि जिस पे एक शॉर्ट नोट आ सकता है, बाकी तो चंपारण और बाकी सारी चीज़ें मैं आपको अभी डीपली पढ़ाऊंगी ही, तो कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। भारत छोड़ो आंदोलन, क्रिप्स वार्ता भंग हो गई थी।
और ब्रिटिश सरकार को जो हमारी इंडिया थी, इंडियंस थे, उसकी सत्ता को सौंपने की इच्छा से भारतीयों में एक लहर सी फैल गई थी, ठीक है। क्यों? क्योंकि उस टाइम पे जापान जो था ब्रिटिशर्स से बदला लेना चाहता था, ब्रिटिशर्स से उनकी लड़ाई चल रही थी और ब्रिटिशर्स इंडिया में थे तो वो इंडिया पे भी अपनी तरीके से हुकूमत करना चाहते थे, वो इंडिया को ही अपने अंडर में कर रहे थे। तो फिर 1942 को कांग्रेस के जो महासचिव थे उन्हों उन्होंने गांधी जी से पहल करके और ये बोला कि भैया एक ऐतिहासिक हम हिस्टोरिकल प्रस्ताव रखते हैं, एक हिस्टोरिकल प्रपोजल रखते हैं और उसके अंदर ये वाली बात रखी गई कि अंग्रेज़ों तुरंत हमारा भारत छोड़ दो, आपकी मेहरबानी होगी। तो उसी के बाद उसी दिन से ही हमारे गांधी जी का जो उन्होंने भाषण दिया था उसमें नारा आया था करो या मरो, ठीक है। आज बहुत फेमस है, बहुत ही ज़्यादा फेमस है, मतलब उस टाइम से आज तक, इनफैक्ट आगे तक जो जनरेशन्स आती रहेंगी आती रहेंगी उन तक भी ये डायलॉग बहुत फेमस रहेगा। तो ये करो या मरो वाला डायलॉग गांधी जी ने भारत छोड़ो आंदोलन में 1942-43 के टाइम पर दिया था। अब आता है हमारा अंतिम काल जो बिल्कुल लास्ट का टाइम था। 1945 के बाद गांधी जी ने बहुत सारे काम नेहरू पर छोड़ दिए थे, क्योंकि उनका मतलब ये था कि मैंने बहुत कुछ कर लिया, अब नेहरू तुम्हें भी कुछ करना चाहिए। तो उसके बाद लेकिन उनकी जो सहमति थी और सलाह थी वो नेता उनसे ही लेकर करते थे कि हाँ आपकी मजदूरी है, आपका दिमाग है, आपका ये है, आपका वो है, सब कुछ ये वाली बात है, ठीक है। तो कैबिनेट मिशन से भी गांधी जी की सलाह अनुसार ही बात की जाती थी। कैबिनेट मिशन से बहुत बड़ी बात है कि मतलब गवर्नमेंट कांग्रेस सरकार होने के बावजूद हर काम गांधी जी से पूछ कर ही किया जाता था। लॉर्ड माउंटबेटन की जो सत्ता थी उसका जो था ट्रांसफ़र हो गया था, हस्तांतरण हो गया था और भारत विभाजन की योजना पर अपनी इच्छा के विरुद्ध उन्होंने सहमति दे दी थी। वो कहते थे कि भाई नहीं, मैं नहीं चाहता कि भारत का विभाजन हो, सब आपस में मिलजुल कर हमेशा से रहे हैं और मिलजुल कर ही रहेंगे। फिर 15 अगस्त 1947 को भारत स्वतंत्र हो गया, जिसका श्रेय महात्मा गांधी को जाता है। ये बोला जाता है कि उनका उसका श्रेय महात्मा गांधी को ही जाता है, क्योंकि इन्होंने ही सबसे ज़्यादा चीज़ों पर फोकस करना शुरू करा था। उस समय वो पूरी बंगाल में गांव-गांव घूम कर ना पीड़ित हिंदुओं को सा, सांत्वन दे रहे थे। मतलब ऐसा नहीं हिंदुओं को ही, वो मुसलमानों को भी, क्योंकि उस टाइम पे आप लोगों ने पढ़ा है ट्वेल्थ क्लास में पार्टीशन जब आपने पढ़ी है हिस्ट्री के अंदर, तो उसमें देखा होगा कि कितने बेगुनाह मारे गए थे। वहाँ से पाकिस्तान और हिंदुस्तान जब बट गया था तो कैसे हिंदुस्तान से ट्रेन जाती थी तो वहाँ पर लाश बनकर, और यहाँ वहाँ से यहाँ आती तो वहाँ से यहाँ पर लोगों की ट्रेन में सिर्फ लाशें होती थी, कोई भी ज़िंदा नहीं होता था। बहुत बहुत मार कटाई हुई थी। इनफैक्ट पूरी दुनिया का जो सबसे भयानक एक मार कटाई का किस्सा लिया जाता है पूरी वर्ल्ड का, तो वो इंडिया का 1947 का पार्टीशन ही लिया जाता है, क्योंकि उसमें अनगिनत लोग मारे गए थे।
फिर 30 जनवरी 1948 को नथुराम गोडसे ने उनकी गोली मारकर हत्या कर दी थी। एक साल बाद वो आज़ादी देख के चल बसे, ठीक है। तो मतलब ये बहुत अच्छी बात है कि जिसने बहुत कोशिशें करी, सब कुछ करा, एटलीस्ट उसको आज़ादी दिखी। लेकिन ये बहुत दुख की बात है उनके लिए, उन्होंने ऐसा बोला कि मेरे लिए बहुत दुख की बात है कि भाई मैं लोगों को अलग नहीं करना चाहता था, मैंने सबको एकता के लिए ही साथ में रखा था, लेकिन उसके बावजूद भी पार्टीशन हो गया। अब आता है आपका सबसे पहला कौन आंदोलन, मूवमेंट, चंपारण सत्याग्रह। चंपारण सत्याग्रह को इंग्लिश में भी चंपारण सत्याग्रह ही लिखते हैं। प्लीज़ आप लोग मुझसे ये मत बोला करो कि मैम थोड़ी सी इंग्लिश भी यूज़ करो। मैंने हेडिंग्स इंग्लिश में डाल दी है, हिंदी में डाल दी है, उस चीज़ को समझो और बुक से देखकर उसको लिखो, अपने notes कंप्लीट करो, प्रिपेयर करो, क्योंकि कॉलेज में आप रट कर जाओगे तो नहीं लिख सकोगे, टॉपिक समझ कर जाओगे तो खुद ही लिखना पड़ेगा और खुद ही लिखते हैं। तब आता है आपका चंपारण सत्याग्रह, ये हुआ था 1917 में, ठीक है। तो 1917 में चंपारण सत्याग्रह के नाम से इसको जाना जाता है। कहाँ पर हुआ था? बिहार में हुआ था। गांधी जी के नेतृत्व में भारत में ये एक किया गया पहला सत्याग्रह माना जाता है, ठीक है। चंपारण बिहार राज्य का एक जिला है, ये तो सभी को पता है, और इस जिले के किसानों की मदद करने के लिए ही इस आंदोलन का नाम चंपारण रख दिया गया था, ठीक है। अब इसकी पूरी स्टोरी समझ लेते हैं कि इस जिले के किसानों से ज़बरदस्ती नील की खेती करवाई जाती थी, तो जिससे इस ज़िले के किसान काफ़ी ज़्यादा, बहुत ज़्यादा परेशान हो गए थे, उनकी ज़मीनें भी ख़राब हो रही थी, सब कुछ बर्बाद हो रहा था, ज़बरदस्ती उनसे ये खेती करवाई जाती थी, क्योंकि नील की खेती करने से ना काफ़ी ज़मीन पे बहुत फ़र्क पड़ता है, ठीक है। तो किसानों को उनके खेत के बहुत सारे भाग में ये खेती करने के लिए मजबूर किया जाता था, और जिसकी वजह से किसान किसी भी चीज़ की आ, किसी भी खाने की चीज़ की खेती नहीं कर पाते थे, क्योंकि नील की खेती बहुत वैसी होती थी, तो किसी भी खाने के बीज वगैरह नहीं वो कर पाते थे, ग्रो कर पाते थे, ठीक है। तो उसी वक्त हमारे देश की आज़ाद करवाने के लिए लड़ाई लड़ी जा रही थी, और उसके नेतृत्व कौन थे? हमारे गांधी जी थे। तो भाई इस आंदोलन में ब्रज किशोर प्रसाद, राजेंद्र प्रसाद और नारायण सिंह, रामनवमी प्रसाद, जे बी कृपलानी, ये सब शामिल थे, ठीक है। इनमें से दो तीन नाम भी आप याद रखो, जैसे जो फेमस फेमस हैं, राजेंद्र प्रसाद और रामनवमी प्रसाद और जे बी कृपलानी, ये तीन सबसे फेमस हैं जो आप फर्स्ट ईयर से पढ़ते हुए आ रहे हैं सी जी डी आई से, तो आप इनके ही नाम याद रखो, बेटर रहेगा, ठीक है। तो चंपारण के जो सलाहकार थे राजकुमार शुक्ला और संत राउत, इन दोनों ने गांधी जी से लखनऊ जाकर रिक्वेस्ट करी और मुलाकात करके ये बोला कि प्लीज़ आप हमारी हेल्प करो, वो ज़बरदस्ती हमसे किसानों से खेती करवा रहे हैं नील की। तो फिर गांधी जी ने उनकी बात मानी, लेकिन उसके बीच में गांधी जी को इतना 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 काम था कि वो ना जाने कहाँ कहाँ नहीं घूम रहे थे, कहाँ कहाँ, लखनऊ, कभी गुजरात, कभी कहीं कभी कहीं। लेकिन इनके जो ये दोनों हेड मैंने अभी आपको बताए हैं, कौन, संत राव और राजकुमार शुक्ला, इन्होंने जिद करके वो महात्मा गांधी के साथ हर जगह उनकी जगह पर जाते रहे, जहाँ जहाँ वो ठहरते वहाँ वहाँ ठहरते कि अब तो हमारे साथ ही ये बिहार चलेंगे, अब तो हमारे साथ बिहार चलेंगे, बार बार यही, क्योंकि उनको काम बहुत रहता था। अब जाहिर है कि एक शख्स जो भारत की आज़ादी के लिए बहुत कुछ कर रहा है तो उसको कौन कहाँ नहीं बुलाना चाहेगा, ठीक है। तो वो जगह जगह उनके साथ घूमते रहे, लेकिन उसके तहत भी महात्मा गांधी जो थे उन्होंने ये प्रॉमिस किया कि हाँ मैं ज़रूर आऊँगा। उन्होंने ये नहीं कहा कि मैं कोशिश करूँगा, उन्होंने कहा कि हाँ मैं बिल्कुल आऊँगा और तुम्हारी हेल्प करूँगा। उसके बावजूद भी ये दोनों साथ साथ में इनके घूमते रहे। चंपारण के किसानों पर हो रहे जो अत्याचार थे उसकी जानकारी मिलने के बाद गांधी जी ब्रज किशोर प्रसाद और बहुत से अपने साथियों के साथ 10 अप्रैल को बिहार में इस ज़िले में चंपारण में पहुँचे, ठीक है। वहाँ पहुंचकर उन्होंने किसानों से मुलाकात करी और वहाँ के गांव का दौरा भी किया, देखा कि भाई क्या है क्या नहीं है, कैसे लोगों की दुर्दशा है क्या है, ठीक है। फिर दौरा करने के साथ ही गांधी जी ने पाया कि यहाँ के गांव के लोग तो भाई अशिक्षित हैं, जिसकी वजह से ज़मींदार उनका शोषण कर रहे हैं। तो उन्होंने बात कर ज़मीन बैठकर ज़मींदारों से बात करी और लोगों को शिक्षित करने का बहुत ज़्यादा अपना योगदान दिया कि हाँ लोगों को पढ़ना समझना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। ये चीज़ आप प्लेटो के टाइम से पढ़ते हुए आ रहे हैं, तीन सौ दो सौ पहली शताब्दी से, ठीक है, कि भाई पहली शताब्दी से ही जो हमारे सुकरात थे, पॉलिटिक्स ऑफ फादर, या फिर प्लेटो आगे आए, एरिस्टोटल आए, सिकंदर आया, सबसे पहले सुकरात ने ही शिक्षा पर फोकस किया कि भाई लोगों का पढ़ना लिखना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि लोग जब तक पढ़ेंगे लिखेंगे नहीं ये सारी चीज़ें नहीं समझेंगे। तो ऐसे ऐसे करके ये सारी चीज़ें इन्होंने ख़त्म करी और चंपारण सत्याग्रह जो था आपका इस तरीके से फिर फिनिश हुआ। तो इन्होंने गांधी जी ने बातचीत करी और एक तरीके से इसका पूरा प्रोजेक्ट बनवा लिया और प्रोजेक्ट बनवाने के बाद दस हज़ार करोड़ रुपए सरकार को देने के लिए बोला। और इसके अलावा उन्होंने ये भी बोला कि भैया का सफाई वफाई करके पूरी ज़मीन सही करके दी जाए ताकि किसान अपने पेट भर सकें, क्योंकि वो इससे ही अपनी रोज़ी रोटी कमाते हैं। इसी के एक साल बाद खेड़ा सत्याग्रह हुआ था गुजरात में, ठीक है, तो 1918 में। तो उस चीज़ को मैंने लिखा इसलिए नहीं है क्योंकि अगर चंपारण का मान लो आता भी है तो थोड़ा बहुत आप खेड़ा सत्याग्रह उसमें मेंशन कर देना, उसको ज़्यादा डीपली लिखने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। अब आता है आपका खिलाफत आंदोलन, ठीक है। देखो खिलाफत आंदोलन मैंने लिख रखा है ताकि आपको और बेटर तरीके से समझ आ जाए कि खिलाफत आंदोलन 1919 से 1922 के मध्य भारत के मुख्य रूप से मुस्लिम बहुसंख्यक वर्ग द्वारा चलाया गया राजनीतिक धार्मिक आंदोलन था। इस आंदोलन का जो उद्देश्य था, मुसलमानों के मुखिया माने जाने वाले टर्की के खिलाफ के पद की पुनर्स्थापना कराने के लिए ब्रिटिश सरकार पर दबाव डालना था। सिंपल सी बात है। और एक बात और कि इसके अंदर भारत का कोई भी योगदान योगदान कह रही मतलब उनका कोई भी प्रॉफिट या फिर एक तरीके से उनका कोई काम नहीं था। बस ये था कि हाँ भारत इसके अंदर अगर शामिल हुआ है तो हुआ है, बस जस्ट हुआ है, कोई वो नहीं था मकसद, ठीक है। खिलाफत आंदोलन को और बेटर तरीके से समझाने के लिए मैंने यहाँ पर ये एक आपको पूरा चार्ट बनाया है। इस चार्ट के अंदर आप इस चीज़ को नोट करो और इसका स्क्रीनशॉट लेकर अपनी कॉपी में उतार लेना, ठीक है, कि नेतृत्व क्या किस किस के अंडर था, किसके विरुद्ध था, विद्रोह का कारण क्या था और उसके रिजल्ट क्या निकले, परिणाम क्या निकले, ठीक है। कि नेतृत्व की अली बंधु, मोहम्मद अली और शौकत अली, महात्मा गांधी, अबुल कलाम आज़ाद इसके नेतृत्व में थे। किस किसके विरुद्ध था? ब्रिटेन के टर्की विरुद्ध नीतियों के विरुद्ध था। विद्रोह का कारण ब्रिटेन द्वारा टर्की के खिलाफ के पद को समाप्त करना और परिणाम की पूरी तरह से सफलता नहीं मिली, लेकिन टू ट्वेंटी फोर में कमाल पाशा की सरकार द्वारा खलीफा का पद पूरी तरह समाप्त हो गया था और हिंदू मुस्लिम एकता को बहुत ज़्यादा बल मिला था। अब आता है आपका असहयोग आंदोलन। गांधी जी के नेतृत्व में चलने वाला ये पहला आंदोलन माना जाता है, सबसे पहला आंदोलन, क्योंकि 1915 की यहाँ बात हो रही है, ठीक है। ऐसा नहीं है कि मैं अगर आपको अकॉर्डिंग टू ईयर आगे पीछे पढ़ा रही हूँ तो कोई प्रॉब्लम होगी, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, आप आराम से इसको पढ़ लो, ठीक है। तो ये भाई इसके अंदर क्या हुआ था, इसमें श्रमिक वर्ग की भागीदारी बहुत ज़्यादा थी, ठीक है। इस आंदोलन का एक व्यापक जन आंदोलन के नाम से भी जाना जाता है क्योंकि इसमें आम जनता हद से ज़्यादा थी और ये 1915 का सबसे पहला इनका आंदोलन था, तो इसके अंदर इसलिए इसको जन आंदोलन माना जाता है कि लोगों ने बहुत ज़्यादा इसके अंदर पार्टिसिपेट किया था। देखो 1915 और 18 का टाइम है, मतलब फर्स्ट वर्ल्ड वॉर का टाइम समझ लो, तो फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के टाइम पे ना प्रेस पर प्रतिबंध लगा दिया गया था फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के टाइम पे, ठीक है, कि भाई बिना जांच के कोई भी उनको अनुमति नहीं है कि वो कुछ भी कर सकेंगे। तो सब उस टाइम पर सर रॉलेट थे और उनकी अध्यक्षता में ही एक कमेटी बैठी और उस कमेटी में ये वाली चीज़ गांधी जी ने भी पार्टिसिपेट किया था और देश भर में इस अधिनियम के खिलाफ अभियान चलाया था कि प्रेस को आप कंट्रोल नहीं कर सकते। आज के टाइम पर भी अगर इमरजेंसी लगे या कुछ भी हो तो प्रेस पर कोई भी कंट्रोल नहीं होता। प्रेस वाले, मीडिया वाले अपना बाहर जाकर हमें हालात बता सकते हैं, सब कुछ कर सकते हैं। प्रेस पर कोई भी कंट्रोल नहीं माना जाता है, ठीक है स्टूडेंट। अब आता है आपका नमक सत्याग्रह। ये इतना ही है, आप इसको चाहो तो और डीपली मतलब शॉर्ट नोट के हिसाब से अपना एडजस्ट करो, क्योंकि आपको ये लिखना पड़ेगा, खुद ही लिखोगे, है ना, क्योंकि मैं तो आपको बताऊंगी नहीं कि भाई ये है वो है यूँ है। अब आपको मैंने बुक्स बताई हैं तो बुक्स में से कुछ तो लिखोगे ना, ऐसी थोड़ी छोड़ दोगे उसको। अब आता है आपका नमक सत्याग्रह। ठीक, आप लोगों को मैं जानकारी के लिए बता दूं, नमक सत्याग्रह को दांडी मार्च भी बोलते हैं, नमक मार्च भी बोलते हैं, लबड़ सत्याग्रह भी बोलते हैं और दांडी सत्याग्रह भी बोलते हैं। अब भैया गांधी जी ने एक औपनिवेशिक भारत में अहिंसक सविनय अवज्ञा का काम किया था, ठीक है। तो उसके बाद क्या आया, 24 दिवसीय मार्च 12 मार्च 1930 से 6 अप्रैल 1930 तक ब्रिटिश नमक एकाधिकार के खिलाफ कर प्रतिरोध और अहिंसक विरोध के प्रत्यक्ष कार्रवाई अभियान के रूप में ये चला था, ठीक है। इसमें इस मार्च का जो एक और कारण ये था कि सविनय अवज्ञा आंदोलन को एक बहुत मजबूत उद्घाटन की आवश्यकता थी, ठीक है। तो ये वाली बात देखी गई कि बहुत ज़्यादा लोगों को गांधी जी के उदाहरण का एक वो माना जाता है एग्ज़ाम्पल के तौर पे कि उन लोगों ने गांधी जी को बहुत प्रेरित किया, एक तरीके से हिम्मत दी। गांधी जी ने इस मार्च की शुरुआत 78 भरोसेमंद खुद के लोगों के साथ करी थी और मार इस मार्च 240 मील साबरमती आश्रम से दांडी तक फैला, जिसे उस समय नवसारी कहा जाता था। ठीक है, रास्ते में भारतीयों की बहुत बड़ी संख्या साथ जुड़ती गई जुड़ती गई जुड़ती गई। और जब गांधी जी ने 6 अप्रैल 1930 को सुबह साढ़े आठ बजे ब्रिटिश राज नमक कानून तोड़ा था तो इसने लाखों भारतीयों का नमक कानून तोड़ा कि मतलब ज़ाहिर है गांधी जी ने तोड़ा, अब आप उनके साथ शामिल होंगे तो आप भी तो जाओगे ही जाओगे जेल में। तो वो लाखों लोगों ने उसका कि एक तरीके से वो कानून को तोड़ा और ऐस नमक ऐसी मतलब ये बोला उन्होंने कि नमक एक ऐसी चीज़ है कि भाई हम जब तक खाने में नहीं डालेंगे, चाहे हम रोटी से नमक खाएँ या किसी भी खाएँ, वो हमें चाहिए ही चाहिए। ठीक है तो उन्होंने कहा कि गरीब को भी ज़रूरत है, अमीर को भी ज़रूरत है, पशुओं को खिलाने में भी इसका इस्तेमाल होता है और बहुत तरीके से इसको यूज़ किया जाता है। तो इस पर आप लोग कोई भी तरीके से कर या फिर कुछ और चीज़ नहीं लगा सकते हैं। तो उन्होंने इसके विरुद्ध आंदोलन करा और नमक कानून को तोड़ा, ठीक है। गांधी के दांडी कूच ने दुनिया को सोचने पर मजबूर कर दिया कि ब्रिटिशर्स ये सोचते थे कि ये क्या आदमी है, इसको ये डर नहीं है कि हम लोग क्या इंडियंस के साथ व्यवहार करते हैं, क्या करते हैं, इसको बिल्कुल डर नहीं है। क्यों उनको डर नहीं था? क्योंकि वो शिक्षित थे, वो पढ़े लिखे थे, उनको अपने लिए क्या राइट्स हैं क्या नहीं है वो सब पता था, वो किसी के अंडर दबकर नहीं रहते थे। ठीक है, तो भाई फिर उसके बाद क्या हुआ, लगभग तीन हफ्तों बाद गांधी जी ने अपने ही अंडर में मुट्ठी भर नमक बनाने का स्वयं को कानून की निगाह में अपराधी बना लिया। उन्होंने मुट्ठी भर नमक लिया और मतलब ये कि नमक हम खुद बना लेंगे, ठीक है, तो उन्होंने कानून में उनको अपराधी ठहरा दिया था। फिर इस बीच में देश के बहुत सारे भागों में नमक यात्राएँ होने लगी थी कि लोगों को, हाँ ये एक तरीके से हिम्मत वाली बात नहीं होती, कोई बोला तो हम भी साथ में बोलने लगे, ये वाली चीज़ हो गई थी। तो इस आंदोलन में जगह जगह बहुत ज़्यादा समर्थन मिलने लगा था। और अमेरिका की जो बहुत मशहूर पत्रिका टाइम्स ने नमक सत्याग्रह के बारे में ये लिखा था और ये लिखा था कि बहुत लंबे समय तक चलने वाली एक यात्रा है कि जो ब्रिटिशर्स <clears throat> हुकूमत के खिलाफ बहुत ज़्यादा जाती है। ठीक है, तो फिर ये वाला सब पत्रिका में आ गया था। और उसके बाद ये वाली चीज़ कि दांडी मार्च ने भारत छोड़ो आंदोलन को एक काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल बनाया था, क्योंकि उसके अंदर क्यों उसको हेल्पफुल बनाया, क्योंकि भाई ये था कि अब उन लोगों को, ब्रिटिशर्स को ये लगने लगा था कि हाँ अब हमारी हुकूमत ज़्यादा टाइम तक नहीं चल सकती है, क्योंकि गांधी जी पहले भी बातचीत रखते थे इस बीच में कि आज़ाद कर दो, आज़ाद कर दो, ख़त्म कर दो। तो दांडी मार्च एक ऐसी यात्रा, एक ऐसी मार्च मानी जाती है जिसके अंदर अनगिनत लोग शामिल ही हुए थे और उनके शामिल होने से ब्रिटिशर्स को ये पता लग गया था कि हाँ ये लोग हमारे विरुद्ध हैं, हमें आज नहीं तो कल खात्मा हमारा कर देंगे।
ठीक है स्टूडेंट, अब आता है हमारा क्वाइट इंडिया मूवमेंट, भारत छोड़ो आंदोलन। भारत छोड़ो आंदोलन 1935 का जो हमारा भारतीय शासन अधिनियम था वो पारित किया गया, ठीक है। उसके बाद क्रिप्स मिशन की असफलता को और देश में बहुत ज़्यादा निराशा सी पैदा हो गई थी क्योंकि क्रिप्स मिशन की असफलता हो गई थी। और उसके बाद की स्वतंत्रता पाने के लिए एक और अंतिम युद्ध लड़ना पड़ेगा, भारतीयों ने ये बोला कि भाई अब एक और वो चला गया, लेकिन अभी भी हम हिम्मत नहीं हारे हैं, हम ये सब कुछ करके रहेंगे, ठीक है। तो हरिजन नामक पत्रिका में के एक लेख में लिखा गया था कि भारत को ईश्वर के भरोसे छोड़कर चले जाओ और तुम्हारे लिए ये एक बहुत बड़ी बात है, तो उसे अराजकता में छोड़ दो, लेकिन चले जाओ। उन्होंने एक दूसरे लेख में ये भी लिखा कि भारत के लिए उसके परिणाम कुछ भी क्यों ना हो, लेकिन ब्रिटिश लोग, आप लोग भारत छोड़ दो, ऐसा नहीं है कि भारत आपके अंडर में चलेगा तो ही अपना डेवलपमेंट कर पाएगा, ठीक है। तो धीरे धीरे आगे बढ़ता गया टाइम और गांधी जी ने इस चीज़ पर फोकस करना बहुत ज़्यादा शुरू करा और उन्होंने बोला कि ब्रिटिशर्स, मैं आप लोगों से ये बहुत ज़्यादा एक तरीके से रिक्वेस्ट करता हूँ कि आप लोग यहाँ से चले जाओ, क्योंकि जापान आप लोगों की दुश्मनी में इंडिया पे कब्ज़ा कर लेगा और उससे इंडियंस को बहुत नुकसान होगा, तो आप लोग अपने देश जाके बैठो ताकि जापानी यहाँ पर अपना आक्रमण ना करे और हम लोगों को भी सुकून की चैन की नींद आए, ठीक है। तो उसके बाद कांग्रेस हाथ पर हाथ रख रखे रह जाती तो देश में काम करना बहुत मुश्किल हो जाता, क्योंकि ऐसा नहीं है कि खाली गांधी जी ने ही काम करा, उसके अंदर जितने भी हमारे स्वतंत्रता सेनानी हैं, जितने भी, सबने आज़ादी के लिए अपना योगदान बहुत ज़्यादा, अपनी जान तक कुर्बान कर दी, ठीक है। बहुत बड़ी बात है कि आज वो हम इतना ज़्यादा फ्री बैठे हुए हैं, हमें कुछ राइट्स दिए गए हैं कॉन्स्टिट्यूशन में, उन सब का डिपेंड कौन करता है, उन सब का जो एक तरीके से श्रेय जाता है, एक तरीके से वो कौन है, हमारे पुराने सारे लोग, हमारे अंबेडकर, नेहरू और भी पुराने टाइम के झांसी की रानी, जिन्होंने ये सारी चीज़ों में भाग लिया, अपने आप को चोट पहुंचाई, नुकसान पहुंचाए, बहुत सारे फ्रीडम फाइटर्स वगैरह सब कुछ, ठीक है। तो ये बोला जाता है कि अगर कांग्रेस हाथ पे हाथ रखी बैठ जाती ना तो बहुत प्रॉब्लम हो जाती। तो उसके बाद ये बोला गया कि देश के अंदर बहुत बुरा वातावरण बनता जा रहा था। 5 जुलाई 1942 को गांधी जी ने उद्घोषणा कर दी थी, ठीक 5 जुलाई 1942 को, कि भारत छोड़ो, अंग्रेज़ों भारत छोड़ो। तो भारत छोड़ो आंदोलन तभी चला था, ठीक है। उसके बाद भाई क्या बात आई कि म्यांमार की तरफ से ना जापानियों ने विजय प्राप्त कर ली थी अपनी, तो वो म्यांमार, अब म्यांमार इंडिया से कितना दूर है, है ना, ज़्यादा दूर तो बिल्कुल बॉर्डर म्यांमार का लगा हुआ है, तो वहाँ से ना वो अंदर घुसना चाहते थे, उनको मतलब ब्रिटिशर्स को एक तरीके से उनसे बदला लेना चाहते थे या उनको मारना चाहते थे, तो उससे इंडिया को बहुत नुकसान हो रहा था और भारतीयों और यूरोपियन के बीच में भी भेदभाव बहुत पैदा हो रहा था, क्योंकि भारतीयों ने तो आप लोग जानते हैं कि जो वो 1945 का टाइम था तो वो कौन था हमारा शीत युद्ध के टाइम पे हमारी इंडिया ने और पांच, पूरे पांच कंट्रीज़ ने गुट निरपेक्षता की नीति अपनाई थी, क्योंकि वो किसी चीज़ में था ही नहीं, तो उसको अपना भी ध्यान में रखना था। तो भारत छोड़ो आंदोलन का भाई ये सारा चला। और उसके बाद जो चीज़ें और फोकस की गई, गांधी जी ने भाषण देने रेगुलर रखे अपने, और रेगुलर रखने से एक ये प्रॉफिट हुआ कि, कि किसी भी तरीके से कि मतलब रेलवे स्टेशंस जला दिए गए थे, पुलिस स्टेशंस जला दिए गए थे, कि उसके बाद जो क्रांति हुई थी ब्रिटिशर्स ने जो बहुत ज़्यादा हंगामा मचाया था, टेलीफोन्स वगैरह सब बंद करवा दिए गए, ख़त्म करवा दिए गए कि कोई बात नहीं है, कोई नहीं है। इस चीज़ करते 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 भारत छोड़ो आंदोलन कामयाब हुआ और ब्रिटिशर्स ने भारत को छोड़ दिया। ठीक है, भारत को छोड़ दिया। उसके बाद भाई स्वतंत्रता भारत को मिल गई और भारत को स्वतंत्रता मिलने के बाद अभी आप लोगों को स्वतंत्रता नहीं मिली, गांधी जी अभी भी हमारे कंप्लीट नहीं हुए हैं। नेक्स्ट क्लास में हम गांधी जी का Sawraj पढ़ लेंगे। मैंने आप लोगों को आंदोलन डीपली इसलिए पढ़ाए हैं क्योंकि इन पे शॉर्ट नोट आता ही आता है, आप मुझसे लिखवा कर ले लो, हंड्रेड परसेंट आएगा। ठीक है, तो इनके आंदोलनों को आप डीपली अपनी कॉपी में मेंशन करो या फिर अपने दिमाग में रखो, क्योंकि जब अभी पेपर में थोड़ा बहुत टाइम है तो कॉपी में ही मेंशन करो और साथ में अपने notes प्रिपेयर करते रहो। मैं यही बोलूँगी, वरना ऑफलाइन पेपर के लिए बहुत प्रॉब्लम हो जाएगी। आप लोग अगर कहीं पेज पर या कहीं लिख कर बैठोगे तो रिवीजन के टाइम पर ढूंढते रह जाओगे। ओके स्टूडेंट, आई होप आप लोगों को सारे मूवमेंट्स अच्छे से समझ आ गए हों। अगर आप इंग्लिश मीडियम के स्टूडेंट हैं तो इस वीडियो को अटेंड कर सकते हैं, क्योंकि मैंने हेडिंग्स और सब कुछ इंग्लिश में डाल रखा है, आप लोगों को कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। आई होप आप लोगों को सच में कोई प्रॉब्लम ना हो। इनकेस कोई भी प्रॉब्लम हो या सजेशंस हो तो आप मुझसे कमेंट बॉक्स या टेलीग्राम चैनल पे पूछ सकते हैं। So thanks for the watching and best of luck all.